उत्तर प्रदेश के उपचुनाव की मिल्कीपुर विधानसभा में चुनाव की घोषणा नहीं हुई, जिसको लेकर तमाम तरह के कयास लगे।
सांसद जी, अभी आपने उनका वीडियो बयान भी सुन लिया, चूंकि काफी समय से आप इस पूरी प्रक्रिया में हैं, आप विधायक भी रहे, आप सांसद भी रहे, क्या ऐसा अब तक हुआ? बीते दिनों आजम खान चीखते रह गए, चिल्लाते रह गए कि रामपुर का चुनाव कुछ दिन रोक लीजिए, मैं कोर्ट गया हुआ हूं सजा के लिए। उस समय चुनाव आयोग ने रामपुर लोकसभा चुनाव का ऐलान कर दिया था, आज मिल्कीपुर का नहीं। ये क्या है?
देखिए <chuckles> देखिए, हंसी भी आती है और आश्चर्य भी होता है कि इलेक्शन कमीशन।
क्या शायद सांसद जी से कुछ तकनीकी व्यवधान है, नेटवर्क इशू आ जाता है कभी कभी, तकनीकी व्यवधान हो जाता है। आलोक जी आ गए।
जी, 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 कोई बात नहीं।
जी जी जी
देखिए अब आवाज आ गई। देखिए विपक्ष की आवाज को रोकने
हाँ।
बंसल जी,
की साजिश हो रही थी हमको लगता है। बोलिए।
विपक्ष नहीं बोलने दे रहे, बता रहे जी
<laughs>
<laughs>
देखिए, सारे संस्था तो इस समय सरकार के हाथ में और आप समझ सकते हैं, इस बात पर आश्चर्य भी होता है, हंसी भी आती है और
जी सांसद नहीं, आप आपके हाथ में है चुनाव, आप नहीं होने दे रहे मिल्की।
देख लीजिए खेल, जब जब सांसद जी बोलना चाहते हैं उनकी आवाज ही गायब हो रही है। <laughs>
अब सांसद जी को समझना पड़ेगा।
और सांसद जी अभी दिल्ली में है फिलहाल, तो
5G है सर दिल्ली में, ये दिल्ली का 5G है। हमारा तो पहले 4G और 3G ठीक था, कम से कम एक दूसरे के संपर्क में तो रहते थे लोग।
हाँ आवाज चली गई सांसद जी की अब लगता है।
चलिए अभी आएंगे हमारे साथ। आलोक सर, आपसे यही सवाल मेरा कि चुनावी मामले में हम कोई दखल नहीं दे सकते, चुनावी मामला वो अपना कोर्ट का मामला होता है और उस पर हम कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दे सकते, लेकिन सवाल तो जनता करेगी सर। जी सांसद जी।
अब लगता है आपने उनकी दुखती रग पे हाथ रख दिया है।
हाँ साहब,
आलोक जी।
जी
हाँ लग तो ही रहा है सर। आप जल्दी बोलिए कि हम लोग सुनना चाहते हैं, दर्शक आपको सुनना चाहते हैं।
<laughs> कहने का कुछ बचा ही क्या है। आप ये बताइए कि जब जो कोई भी केस नल एंड वॉइड की स्थिति में हो और उसका संज्ञान हमारा इलेक्शन कमीशन ले तो उस पर हंसी नहीं आएगी तो आएगा क्या? ये भारतीय जनता पार्टी पूरे देश को बेवकूफ समझती है और अपने को बहुत चालाक समझती है। ये समझ लीजिए कि इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि ठीक है, अगर कोई ऐसा एफिडेविट देता है और वो एफिडेविट जो है वो उस समय रिन्यूअल नहीं है या गलत तथ्य माने वो जो है कि फर्जी किसी नोटरी से नोटरी करा लेता है, तो उसके लिए चुनाव के दौरान एक दिन का स्क्रूटनिंग का समय होता है और उसको 24 घंटे का समय दिया जाता है विपक्षी को कि आपको अगर किसी के कागजात पर आपत्ति है तो वो आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। और अगर उनको आपत्ति दर्ज करनी थी तो आपत्ति उस समय दर्ज करते तो हो सकता है उनको कुछ फैसला उस पर मिल जाता। लेकिन ये इलेक्शन पिटीशन का मामला आ गया और इन्होंने इलेक्शन पिटीशन के जरिए इस मामले को कोर्ट में जिस सब्जेक्ट को लेकर के उठाया और वह व्यक्ति इस्तीफा देकर के सांसद बन गया, तो उस परिस्थिति में हमारे हिसाब से कानून ये कहता है कि वो केस नल एंड वाइड हो गया। जैसे 5 साल तक कोई पिटीशन चलता है, जब कार्यकाल बीत जाता है तो उस पिटीशन का कोई मतलब नहीं रहता है और फिर से इलेक्शन होने लगते हैं, लोगों को जाता है।
ठीक कह रहे हैं।
तो ऐसी परिस्थिति में इलेक्शन कमीशन ये जो आधार ले रहा है, वो आधार जो है वो इलेक्शन कमीशन ही समझ सकता है और जो सरकार उनको समझाना चाहती है वो समझ सकती है। तो देखिए
फिर एक लाइन में ये बताइए,
मैं आपको हाँ बोलिए।
जनता ये जानना चाहती है कि मिल्कीपुर में चुनाव कौन नहीं करा रहा है? सरकार नहीं करा रही है, सरकार नहीं कराना चाह रही है, या चुनाव आयोग को आगे करके सरकार इस चुनाव को टाल रही है? किस वजह से? क्या मतलब उनको?
मिल्कीपुर में हारने का डर किसको है गुरुजी?
हाँ
मिल्कीपुर में हारने का डर भारतीय जनता पार्टी को है, इसलिए वो नहीं चाहती है कि वहां अभी जो है चुनाव हो।
हाँ,
लेकिन वो कब तक टालते रहेंगे?
वो उपचुनाव में जनता उनको बता देगी कि वो किस स्थिति में है। अब वो छोड़ दीजिए कि ओवर कॉन्फिडेंस कहिए या कांग्रेस पार्टी की आपस में जो जिस तरीके से उनको ले जाना चाहिए वो इंडिया गठबंधन को आगे नहीं बढ़ा पाए। नहीं तो अगर हरियाणा का चुनाव इंडिया गठबंधन से लड़ते और पीडीए के प्लेटफॉर्म पे लड़ते तो आज वो ये जो जाट बनाम अदर का नारा दे रहे हैं उस समय नहीं चल पाता। और शायद इंडिया गठबंधन को ये समझना चाहिए कि इस देश में विपक्ष के सबसे बड़े चेहरे के रूप में, पिछड़े समाज के चेहरे के रूप में अगर कोई है तो वो आदरणीय Akhilesh Yadav जी हैं।
नहीं सर, मैं रोकना चाह रहा हूं, आप एक मिनट, मैं रोकना चाह रहा हूं।
और जब जब अखिलेश,
आप एक बड़ी बात कह रहे हैं कि कांग्रेस ने Akhilesh Yadav के साथ समझौता न करके हरियाणा में आई हुई जीत को खो दिया, माने हरियाणा में इसलिए कांग्रेस हार गई।
मैं तो कह रहा हूं अखिलेश जी का जो पीडीए प्लेटफॉर्म है वो प्लेटफॉर्म पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक समाज के उस तबके को प्रतिनिधित्व करता है जिनको आजादी से लेके आज तक उनका अधिकार नहीं मिल पाया। आज वो अपने को पछाड़ा हुआ समाज, कमजोर समाज जिसकी आवाज जो है नहीं सुनी जाती है, वो पीडीए के माध्यम से अपनी आवाज इस देश के सबसे बड़ी पंचायत या उत्तर प्रदेश सरकार को सुनाना चाहती है। उसका नेता अगर कोई है पीडीए में तो माननीय Akhilesh Yadav है। और Akhilesh Yadav को छोड़ करके कोई सोचे कि हम जो है कि इंडिया गठबंधन को जो है कि पिछड़े जातियों के साथ जोड़ करके दिखा देंगे तो ये शायद उनकी सोच हो सकती है। लेकिन जहां तक मेरा व्यक्तिगत मानना है कि अगर Akhilesh Yadav जी को साथ लेकर के आज भी अगर Maharashtra में इलेक्शन इंडिया गठबंधन के साथ लड़ेंगे तो वो जो अगड़े पिछड़े की बात जो है भारतीय जनता पार्टी करती है वो उनका ये तरफा वो नहीं चल पाएगा उनका ये। और सबसे बड़े चेहरे के रूप में पिछड़े समाज के नेता के रूप में माननीय अखिलेश जी हैं। अगर वो किसी मंच पे किसी के साथ रहते हैं तो जनता उसे कनेक्ट करती है और उनसे अपने आप को जोड़ती है और पीडीए के प्लेटफॉर्म पर वो अपने आप को जो है सुरक्षित पाती है। और जो जिन जो है जाति जनगणना की बात कहते हैं, जिन अधिकारों की बात करते हैं, जिन आरक्षण के संरक्षण की बात करते हैं, वो उसको पीडीए प्लेटफॉर्म के जरिए मिलता है। तो ऐसी परिस्थिति में बिना अखिलेश जी, बिना पीडीए इंडिया गठबंधन को वो मुकाम नहीं हासिल होगा जो कांग्रेस पार्टी या सभी इंडिया पर के गठबंधन के लोग पाना चाहते हैं। मेरा ये एक मानना है।
अरे सर, आप तो मुझे लगता है हरियाणा चुनाव के बाद Maharashtra चुनाव की घोषणा क्या हुई, आप सीधे सीधे कांग्रेस को समझा रहे हैं कि Maharashtra भी जीतना है तो अखिलेश जी को अपने साथ लेके चलो, और नहीं तो 23 तारीख को परिणाम आएगा तो जिम्मेदार तुम ही होगे।
देखिए,
आप यही कहना चाह रहे हैं क्या?
सवाल सीटों का नहीं है।
हाँ,
समाजवादी पार्टी सीटों के लिए लालायित नहीं है। समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खड़ी है।
नहीं Maharashtra.
वो चाहती है कि इंडिया प्लेटफॉर्म पे, इंडिया गठबंधन के प्लेटफॉर्म पर पीडीए को मजबूत करते हुए भारतीय जनता पार्टी को पूरे देश में परास्त किया जाए। और इसकी अगुवाई अगर कोई पीडीए के माध्यम से कर रहा है तो अखिलेश जी कर रहे हैं। आपको याद होगा कि जब नीतीश कुमार जी ने एक तरीके से इंडिया गठबंधन को तोड़ने की घोषणा कर दी, अब लोगों को लगा कि इंडिया गठबंधन समाप्त हो जाएगा, तो मैं धन्यवाद दूंगा माननीय अखिलेश जी को बिना इस बात की चिंता किए कि उनको कितना वोट मिलेगा, नहीं मिलेगा, कितना सीट मिलेगी, कितना नहीं मिलेगा, वो केवल भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एक मजबूत आधार बनाने के लिए इंडिया गठबंधन की तरफ से कि इंडिया गठबंधन बना रहेगा, ये घोषणा किसी दूसरे ने नहीं की, वो माननीय अखिलेश जी ने की। और वो अखिलेश जी इसीलिए इंडिया गठबंधन में पिछड़े समाज के सबसे बड़े चेहरे के रूप में उनका जो है कि प्रदर्शन होता है और जनता उन पर विश्वास करती है। इसलिए मेरा मानना है कि यदि भारतीय जनता पार्टी को परास्त करना है तो अखिलेश जी की अगुवाई में अखिलेश जी को इंडिया गठबंधन के प्लेटफॉर्म पर उनके साथ जुड़ करके यदि सामूहिक रूप से लड़ाई लड़ी जाएगी तो Maharashtra में, Jharkhand में, हर जगह हमारा जो है कि इंडिया गठबंधन जो है जीतेगा और भारतीय जनता पार्टी को परास्त करेगा।
सर ये बताइए कि आप लोग कांग्रेस को कुछ यूपी में देंगे? आप अपना तो बता दिए आप कि Maharashtra और Jharkhand में अखिलेश जी को आपने सम्मान नहीं दिया, अपने साथ नहीं लाए, तो वहां तो आप नहीं जीत पाओगे, BJP को रोकने में उतना कामयाब नहीं हो पाओगे। लेकिन क्या यूपी में बड़ा दिल दिखा के आप एक आध दो सीट दोगे कि 10 की 10 आप लड़ोगे?
भाई ऐसा है द्विवेदी जी, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष ने स्पष्ट कहा है कि हमारा इंडिया गठबंधन, हमारा गठबंधन इंडिया से कांग्रेस के साथ बना रहेगा, मैं इंडिया गठबंधन के साथ हूँ।
क्योंकि हाँ हाँ हाँ।
तो उसमें अगर कोई बात आगे बढ़ानी है तो अब वो चाहते हैं कि कांग्रेस के छोटे नेताओं के साथ राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बात करें, तो ये कांग्रेस की गलतफहमी छोड़ देनी चाहिए। अगर उनको इंडिया गठबंधन के साथ कांग्रेस की सीट के बारे में कुछ बात करना है तो उनका राष्ट्रीय अध्यक्ष Rahul Gandhi या खड़गे जी डायरेक्ट हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से बात करें और सीटों के बारे में बताऊं कि वो कौन सी सीट जीत सकते हैं, उसका समीकरण क्या है, उनके पास कितना वोट है उस सीट पे, कन्विंस कर दे ले। और जो है कि हम हम सब समर्थन करने के लिए तैयार हैं इस बात के लिए, लेकिन
सर आपके बड़े
ये तय कैसे
खाली हवा में बात करना।
बड़े
वीरेन जी ये तय कैसे होगा?
जी,
ये कुछ आपस में फॉर्मेट बना रखा है सीटों को लेकर?
ये देखिए, ये राष्ट्रीय अध्यक्ष का मामला है, हम बहुत छोटा कार्यकर्ता है, ये मेरी भावना।
नहीं ये तो नहीं सर, आपने बड़े खुलासे कर दिए कि अगर इंडिया गठबंधन कांग्रेस को यूपी में बरकरार रखना है तो Rahul Gandhi सीधे Akhilesh Yadav से बात करें या और खड़गे जी बात करें।
नहीं, बरकरार रखना नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि अगर इंडिया गठबंधन में Rahul Gandhi कांग्रेस को अगर उनको कुछ सीटें चाहिए तो बड़े नेताओं को डायरेक्ट हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष से बात करनी चाहिए। ये वाया नहीं चलेगा।
बिल्कुल
अरे भैया समझ में नहीं आ रहा है।
जो वाया लोग जो है,
एक मिनट शिवकुमार जी, मैं जरा पूछना चाहता हूं Virendra Singh जी, आपको परेशानी किससे है?
हाँ,
आपके जिले के ही अजय राय जी ज्यादा
हमारी किसी से नहीं है। नहीं नहीं, अरे अजय राय हमारे
बयान दे रहे हैं, तो आपको लग रहा है कि अजय
भाई, देखिए देखिए अजय राय का उनका अपना कर्तव्य है,
हाँ
वो प्रदेश के अध्यक्ष है, अपने कार्यकर्ताओं को मनोबल हाई करने के लिए उनका बयान वो देते हैं, वो कोई बहुत जो है कि आपत्तिजनक नहीं है। वो उनको करना भी चाहिए अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं का मनोबल ऊंचा करने के लिए। लेकिन जब ठोस आधार पर बात होगी तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी और कांग्रेस के राष्ट्रीय नेतृत्व के बीच में बैठ करके जब बात करेंगे तब वो बात ठीक से बनेगी। नहीं तो हम लोग तैयार हैं, अपनी सीट पूरा तैयारी किए हुए हैं दसों पे।
सर, चुनाव तो 9 पर ही हो रहा है, चुनाव तो 9 पर ही हो रहा है।
सुन रहे हैं ना?
आपने 10 की तैयारी की है, मिल्कीपुर पर चुनाव ही नहीं हो रहा है, 9 पर ही होगा।
दसों पर से आज नहीं होगा कल होगा, किसी नहीं होगा।
नहीं तो क्या सपा तो नहीं रोक रही है? कहीं चुनाव आयोग में एप्लीकेशन लगा दियो कि मिल्कीपुर रोक दीजिए?
देखिए, सपा का इतना बड़ा प्रभाव है कि भारतीय जनता पार्टी डर के दो कदम पीछे हो रही है।
अरे वहां तो उनके लोग बता रहे हैं कि बहराइच में जो हिंसा हुई उससे हमको बड़ा फायदा हो जाएगा, कई लोग बता रहे हैं कि एक्सपर्ट बता रहे हैं जो भाजपा के करीबी।
देखिए, ये सबको पता है, ये सबको पता है कि भारतीय जनता पार्टी के पास अब मुद्दा नहीं रह गया है, तो अब वह जाति लड़ाना और धर्म में विभेद पैदा करना, मुद्दा खोजना, वही मुद्दा खोज रही है।
नहीं, एक चीज है देख Virendra Singh जी, मैंने कल कई पत्रकारों से मेरी लगातार बात हो रही है, वो ये कह रहे थे कि अब धार्मिक ध्रुवीकरण का मुद्दा चुनाव में बड़ा बन जाएगा बहराइच की घटना के बाद। और वो कह रहे हैं कि इन परिस्थितियों में भाजपा के लिए
कह तो रहा हूं कि मुद्दा खोज रहे हैं भाई।
आप अच्छा, मुद्दा आपके हिसाब से इससे फर्क नहीं पड़ेगा।
भाई आप गुरुजी आप ये बताइए कि मुद्दे की तलाश में आप ये बताइए, आप तो बनारस के रहने वाले हैं, बनारस की जो प्राचीन परंपरा है, चाहे वो पहले दिन जो है बाबा विश्वनाथ पर जलाभिषेक का कार्यक्रम हो, चाहे जो है कि भगवान राम के वो जो रथ पुष्पक विमान जो आती है उसको कंधे कंधे पर उठा करके किस समाज के लोग ले आते हैं, और भगवान श्री कृष्ण के गोवर्धन की पूजा का भार कौन समाज का लोग जो है कि बैठाए हुए हैं।
भरत मिलाप वाला।
अच्छा, बनारस में जितने वीर हैं, चाहे लहुरा वीर हो, चाहे वो भोजू वीर है, चाहे भोगा वीर हो, जितने उदयी वीर हो, जितने वीर हैं, वो किसके नाम पे है बताइए? सब एक ही समाज के लोग हैं और उन लोगों ने समाज हित में काम किया, इसलिए उनके नाम पर उन स्थानों का नाम है।
सब यादव समाज के लोग हैं। नो डाउट।
तो आज बनारस की संस्कृति हो, जो पुरातन सभ्यता है, वो अगर किसी समाज के कंधे पर है तो यादव समाज के कंधे पर है। अब भारतीय जनता पार्टी यादव समाज को बदनाम करना चाहती है,
नहीं, ये बताइए
तो ये मामला सब लोग जानते हैं।
वीरेंद्र जी, एक बात बताऊं मैं आपको, जिस दिन राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा समारोह हो रहा था, उसी दिन यहाँ पे अयोध्या में पार्टी ऑफिस में जो शिला का पूजन हो रहा था, जो मंगाई गई थी नेपाल से शालिग्राम की, और एक बड़ा मंदिर बनवा रहे हैं सैफई में अखिलेश जी।
बोलिए। जी जी
मेरी जानकारी में उतना बड़ा मंदिर हिंदुस्तान में कोई नहीं है।
जी।
और जो
नहीं, और मैं बता दूं आपको, वो जिस रेखा पर है, जो पृथ्वी की एक रेखा है, जो सेंट्रल लाइन जाती है, जो रामेश्वर से लेकर के सीधा केदार मंदिर जोड़ती है, उसी रेखा के नीचे उसी लाइन में हमारे एक ज्योतिर्लिंग के रूप में वहां जो है कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बनवा रहे हैं।
केदारनाथ को जोड़ती है।
इसका प्रचार नहीं करते,
नहीं, ये तो मान रहा हूं मैं, मान रहा हूं।
किसी से चंदा लिए हैं,
नहीं, ये बात भी सही है, चंदा भी नहीं लिया है।
चंदा भी नहीं लिए हैं।
और हाँ बिल्कुल,
और बता दूं, 9 दिन लगातार व्रत रहे।
हाँ ये मैं जानता हूँ।
जेपीएनआई में जब उनको जेपी के लिए फूल उनके जन्मदिन पे जब माल्यार्पण नहीं करने दिया गया, तो दिन भर वो इसी बात को कोसते रह गए कि अरे भाई अभी 9 दिन तो मैं रहा हूँ, मुझे नवमी का वो करना, पाठ करना है, ऐसे व्यक्तिगत बातों में। और मैं व्रत हूँ, मुझे भी व्रत किए हुए हैं, जितने कार्यकर्ता बैठे हुए हैं सब जो है कि हवन नहीं कर पाए, सबका पाप जो है योगी जी को लग जाएगा।
नहीं, उस दिन तो आप
तो जो है कि इसका जो व्यक्ति ये प्रदर्शित करता हो कि हम इतने बड़े जो है वो भक्त हैं।
और भगवान को पाप, सांसद जी, भगवान को साफ कैसे लगेगा? जो लखनऊ में पत्रकार के खिलाफ एफआईआर लिखाई गई, उन्हें भगवान का प्रारूप बताया गया है, आप भगवान को पाप लगाए जा रहे हैं।
अब भाई अब तो मोदियों जी को कहा जाता है कि अवतारी पुरुष हैं, वो पैदा नहीं हुए हैं, वो तो स्वयं अवतरित हुए हैं।
नहीं
तो हम क्या करेंगे इस देश के समाज को? जो व्यक्ति
मतलब आप कहना ये चाह रहे हैं,
जी आलोक सर,
जी
आप कहना ये चाह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी, मैं जानता हूं व्यक्तिगत रूप से मैं जानता हूं कि अखिलेश जी बहुत धार्मिक आदमी हैं, आपको भी पिछले 30-35 सालों से मैं जानता हूं, आप सब लोग बड़े धार्मिक लोग हैं, लेकिन ये भी सच है कि आप लोग धर्म का प्रचार उतना ज्यादा, अपनी धर्म की मार्केटिंग नहीं करते, अपनी आस्था है और ये बात सही है।
बोलिए।
उस दिन आप भी थे पार्टी कार्यालय में अखिलेश जी के साथ, पूरे दिन आप रहे जेपी वाला, और बड़ा समझदारी का निर्णय था आपका और आपकी पार्टी का, अखिलेश जी का, कि उन्होंने वही घर के सामने जयप्रकाश नारायण जी की मूर्ति मंगवाई और उस पर माल्यार्पण किया और कार्यकर्ताओं को संदेश दिया कि जाइए, अब आप लोग इतने देर से यहाँ मेरे यहाँ बैठे हुए हैं, खड़े हुए हैं, आप लोग घर जाइए, पूजा पाठ करिए, व्रत है, व्रत का पालन कीजिए। ये भावना तो बहुत अच्छी है, लेकिन ये जो अब जब ऐसा चल रहा है तो आप, मैं एक ही बस चूंकि एक समझना चाहता हूं कि ये विधानसभा उपचुनाव आप बता दिए कि अगर कांग्रेस नहीं भी आएगी तो भी हम 10 में पूरी तैयारी किए हुए हैं, तो Maharashtra में आप लोगों ने कितनी सीटों की तैयारी कर रखी? 2 तो विधायक आपके ऑलरेडी हैं, सुनने में आ रहा है 12 या 20 सीटें आप लोग मांग रहे हैं। क्या Jharkhand से भी चुनाव लड़ने की संभावना है क्या? क्योंकि पूर्व में समाजवादी पार्टी से जुड़े लोग Jharkhand में भी, अगर मेरी जानकारी सही है तो एमएलए रहे हैं।
चलिए अभी वो हमारे साथ होंगे, शायद नेटवर्क इशू कुछ आया है और उम्मीद है कि वो जरूर हमारे साथ आएंगे नेटवर्क ठीक होते ही। पाठक जी, बात तो कुल मिला के ये है कि बड़ी बेबाकी से उन्होंने बात रखी और उन्होंने कोई कंट्रोवर्सी की बात नहीं की, ना उन्होंने कोई सवाल किया है।
हम्म हम्म हम्म
उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि प्रदेश के नेतृत्व और केंद्रीय नेतृत्व तय करेगा विधानसभा का चुनाव,
हम्म हम्म
और ऐसे में बड़ी समझदारी का परिचय देना पड़ेगा। और ये बिल्कुल सच है कि बड़ी जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी।
हम्म
समाजवादी पार्टी बड़ा दल है उत्तर प्रदेश में, उसे Akhilesh Yadav को लेके चलना पड़ेगा।
हम्म।
तो केंद्र के जो अन्य राज्यों में है जहां कांग्रेस बड़ी पार्टी है, वहां कांग्रेस को भी बड़ा दिल दिखाना पड़ेगा। दो राज्य चले गए Akhilesh Yadav के चक्कर में, मध्य प्रदेश भी और हरियाणा भी। कांग्रेस को अब तो सुधार कर लेना चाहिए।
अब देखिए जिस तरह
एक बार सांसद जी को आप ट्राई कर लीजिए, थोड़ा सा नेटवर्क इशू आया, आप वो 5 मिनट के लिए आ जाएं, इस सवाल का भी जवाब दे जाएं तो दर्शक समझ लेंगे पूरी। तब तक मैं दर्शकों को जानकारी देता हूं।
देखिए, मैंने तो उनको मैसेज डाल दिया, मुझे लगता है सांसद जी को कहीं जाना भी था, अगर मौका में लगेगा तो जुड़ेंगे, लेकिन उन्होंने बड़ी स्पष्ट, बड़ी मजबूती से, बड़ी साफ गोई से अपनी बात कही। शिव कुमार जी देखिए, बार बार मैं कह रहा था, आप भी जान रहे हैं कि जो दूसरे लेवल और तीसरे लेवल के नेता हैं, इन्होंने ही मध्य प्रदेश में भी काम बिगाड़ा। याद करिए कमलनाथ क्या बोलते हैं, अखिलेश वखलेश हैं, और अजय राय ने क्या बोला था, जिससे मध्य प्रदेश में गठबंधन नहीं हो पाया और सपा ने 35-40 उम्मीदवार उतार दिए। नतीजा ये रहा कि सपा की वजह से कई जगह पे कांग्रेस हार गई। और जब कमलनाथ की जाति निकाल दी लोगों ने कि कमलनाथ तो खुद ओबीसी नहीं है और भाजपा में तो मुख्यमंत्री जो ओबीसी है। अब सच्चाई ये है कि आपको बिना जातिगत समीकरण साधे अब आप कोई चुनाव नहीं जीत सकते हैं। और हरियाणा में क्या हुआ, ठीक आपने मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार नहीं घोषित किया था कांग्रेस ने, लेकिन ज्यादा टिकट भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने बांटे थे, और जो कुमारी सैलजा जो दलित सबसे बड़ा चेहरा थी, उनके लोगों को कम टिकट दिया गया था, और Akhilesh Yadav को साथ अपने गठबंधन ही नहीं किया। तो दलित ओबीसी को लग गया कि भैया ये कांग्रेस चुनाव जीतेगी तो दलित ओबीसी को ज्यादा कुछ मिलना नहीं है। और इस बात को कितनी साफ गोई से Virendra Singh जी ने कहा इस मंच से, मतलब इस मंच पे वो साफ साफ कह रहे हैं और वो चेता भी रहे हैं कांग्रेस को। मुझे लगता है कि इस डिबेट को कांग्रेस को, लोगों को देखना चाहिए कि आपको अगर गठबंधन की बात करनी है तो Rahul Gandhi और मल्लिकार्जुन खड़गे, अखिलेश।
एक दर्शक ने बड़ा अच्छा कमेंट लिखा है कि जब विपक्ष डरकर ऑफिस में बैठेगा तो देश का यही हाल होगा। और दिनेश।